नमस्कार और आप देखें पलपल रिष्टे हुए एक बार फिर से तारता फुफेरी वेहन को बनाया हावसकाशिका जी हाँ घटना गाउं कोसली की है जो रेवारी जीले में पड़ता है कोसली में एक बार फिर से उस समय रिष्टे तारतार होते हुए नजर आए जब एक युवक ने अपनी ही बुआ की विवाहिता वेटी को स्पीक के घर में हावसका शिकार बना डाला बरहाल पुलिस ने पिडिता की सिकायत पर मारोपी के खिलाब 1334 के तहट मामला दर्ज कर उसे ग्राफतार कर लिया है अगर पुलिस की माने तो गरीब 20 दिन पहले कोशली निवासी 22 वर्षियर राजु नाम के एक युवक ने अपने पडोस में रहने वाली एक विवाहिता के घर में घुश करके अपनी हावसका सिकार बनाया और मोके से फरार हो गया उसमें पिडिता ने रिष्टों की मर्यादा को देखते हुए पुलिस को सिकायत नहीं दी क्योंकि पिडिता रिष्टे में उसकी बहन लगती है लेकिन जब दुबारा आरोपी ने उसके साथ ऐसी हरकत करने की कोशिश की तो पिडिता ने सब का बात तो डाला और इसने पुलिस को सिकायत दे दी जिस पर तवित कारवाई करते हुए उससे गिरफतार कर लिया गया अब पुलिस ने आगे की कारवाई सुरू कर दी है आपको बता दे कि आरोपी हाल ही में एक आपरादिक मामले में जवानत पर जेल के बाहरा आया हुआ था आप देख रहे हैं पलपल रियवारी से महंदर भारती की विशेश रिपोंगा कल जो एक महिला छेतर में रहती है उनकी तरप से हमारी महिला अधिकारी के सामने एक सिकायत पेस की गई कि उसके साथ 20-25 दिन पहले गलत काम किया गया था जो इस समंद में तुरंत अब योग दरज किया जा चुका है और आरोपी को तुरंती गरपतार कर लिया गया गया है ये 376, 472 और 506 के तैट FIR दरज की गयी है गरपतार हो चुका है और मेडिकल कराय जा चुका है झाल में चुका है घर चाल में प्रम्ड़ को तबाइँ को प्रमंद één जया गया जया चुका है ये उया है जाल में दो जोई जोगए जोगा है ।